दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं flipkart से ईएमआई पर मोबाइल कैसे लिया जाता है, वो भी बिना क्रेडिट कार्ड के, इसके प्रोसेस के बारे में। दोस्तों, अगर आप flipkart से ईएमआई पर मोबाइल लेना चाहते हैं लेकिन आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है, तो दोस्तों flipkart आपको बिना क्रेडिट कार्ड के भी ईएमआई पर मोबाइल देती है। बिना क्रेडिट कार्ड के भी आपको दो और ऑप्शन मिल जाते हैं जिसके थ्रू आप flipkart से ईएमआई पर मोबाइल ले सकते हैं। तो क्या है वे दो ऑप्शन, कैसे आपको flipkart से मोबाइल के लिए ईएमआई कराना है वो भी बिना क्रेडिट कार्ड के, कैसे आपको विदाउट क्रेडिट कार्ड ईएमआई पर मोबाइल flipkart से मिलेगा, इसका सारा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो अगर आप भी flipkart से ईएमआई पर मोबाइल खरीदना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों flipkart से ईएमआई पर मोबाइल परचेज करने के लिए सबसे पहले आप अपने flipkart ऐप को ओपन करेंगे और मोबाइल नंबर से आप flipkart ऐप में लॉगिन हो जाएंगे। तो देख सकते हैं हम यहाँ पे लॉगिन कर लिए हैं। अब जैसे आप लॉगिन कर लेते हैं आपके सामने flipkart ऐप का डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार शो हो जाएगा। तो चलिए हम सबसे पहले फर्स्ट ऑप्शन के बारे में जानते हैं कि कैसे हम flipkart से ईएमआई पर मोबाइल ले पाएंगे बिना क्रेडिट कार्ड के। तो दोस्तों पहला ऑप्शन क्या है, तो यहाँ पे जैसे आप flipkart ऐप को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा क्रेडिट का। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं जो क्रेडिट का ऑप्शन आपको दिख रहा है, इस क्रेडिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब आपके सामने एक नया पेज आएगा। तो देख सकते हैं इस पेज में आपको ऑप्शन मिलेगा flipkart pay later एक्टिवेट करने का। तो दोस्तों flipkart pay later क्या है, चलिए मैं आपको इसके बारे में बताता हूं। तो दोस्तों flipkart pay later एक ऐसी फैसिलिटी है जिसमें flipkart आपको एक लाख रुपए तक का क्रेडिट लिमिट देती है। आप flipkart pay later से एक लाख तक का कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पर बाय कर सकते हैं और ईएमआई टेनर आपको ट्वेल्व मंथ यानी बारह महीनों तक के लिए मिल जाता है, वो भी बहुत ही ईजी ईएमआई में यानी बहुत ही आसान किस्तों में। अगर आप flipkart pay later को एक्टिवेट करेंगे तो आपको एक लाख रुपये तक का क्रेडिट लिमिट मिलेगा। तो दोस्तों flipkart से प्रोडक्ट बाय करने का यही एक फर्स्ट ऑप्शन है। इसके बाद मैं आपको सेकंड ऑप्शन के बारे में भी बताने वाला हूं। तो ये flipkart pay later को कैसे एक्टिवेट किया जाता है और कैसे flipkart pay later से ईएमआई पर प्रोडक्ट बाय किया जाता है flipkart से, इसका भी प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो सबसे पहले flipkart pay later को एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है apply at no joining fees. तो देख सकते हैं flipkart pay later अप्लाई करने के लिए आपको कोई भी ज्वाइनिंग फीस भी यहाँ पे नहीं देना है, तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप apply at no joining fees option पे क्लिक करते हैं, अब आप यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करेंगे, आपके सामने flipkart pay later activation page आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपको flipkart pay later का कुछ हाईलाइट यहाँ पे डिटेल में आपको बताया गया है। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है EMI also available up to twelve month, यानी आपको बारह महीने तक के लिए ईएमआई टाइम मिलेगा, नो एक्स्ट्रा फी on joining, आपको ज्वाइनिंग करते टाइम कोई भी एक्स्ट्रा फीस नहीं देना है। और यहाँ पे बताया गया sign up and get up to 500 gift card, आपको 500 रुपये का गिफ्ट कार्ड भी मिलेगा जब आप flipkart pay later को एक्टिवेट कर लेंगे तो। तो flipkart pay later को एक्टिवेट करने के लिए आपको तीन स्टेप कंप्लीट करने हैं। सबसे पहले पैन डिटेल्स आपको वेरीफाई करना है, इसके बाद आधार डिटेल्स वेरीफाई करेंगे, इसके बाद आप अपना बैंक डिटेल्स डालेंगे तो आपका flipkart pay later एक्टिवेट हो जाएगा। तो सबसे पहले आप flipkart pay later को एक्टिवेट करने के लिए अपना पैन नंबर एंटर करें, then next option पर क्लिक करें। अब जैसे आप पैन नंबर डाल के प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अब आप आ जाएंगे नेक्स्ट स्टेप में, जहां पे अब आपको आधार केवाईसी कंप्लीट करना है। तो आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, कुछ सेकंड वेट करेंगे, ये आपको रिडायरेक्ट करेगा आधार के वेबसाइट पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, अब यहाँ पे जैसे आपको आधार की वेबसाइट पे रिडायरेक्ट करेगा, अब आपको आधार को वेरीफाई करना है। वेरीफाई करने के लिए आपको यहाँ पे लॉगिन ऑप्शन दिख रहा है, लॉगिन ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने फॉर्म आ चुका है। इस फॉर्म में आप अपना आधार नंबर को एंटर करेंगे। Then इसके बाद आपको कैप्चा कोड दिख रहा है, same captcha code captcha box में डालेंगे, कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर सिक्स डिजिट ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। वो आधार ओटीपी आप यहाँ पे डालेंगे। Then इसके बाद वेरीफाई ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही दोस्तों आधार ओटीपी डाल के वेरीफाई ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, अब आपको यहाँ पे फोर डिजिट पिन सेट करने के लिए बोला जाएगा आधार फाइल को ओपन करने के लिए। तो आप अपने हिसाब से फोर डिजिट पिन यहाँ पे डालेंगे, then verify option पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही दोस्तों आप फोर डिजिट पिन डाल के वेरीफाई ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपका डिटेल ये आपके आधार कार्ड से फैच कर लेगा और आपका कंप्लीट डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगा। जैसे कि आपका नाम यहाँ पे शो हो जाएगा, आपका डेट ऑफ बर्थ और आपका जेंडर और आपका कम्युनिकेशन एड्रेस भी आपके आधार कार्ड से ही फैच कर लेगा। आप सब कुछ आप चेक करेंगे, सब कुछ सही है तो आप एग्री एंड सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे दोस्तों आप एग्री एंड सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपका दो स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब आपको अपने बैंक अकाउंट को वेरीफाई करना है। तो बैंक अकाउंट वेरीफाई करने के लिए आप अपना यूपीआई आईडी डाल के भी बैंक अकाउंट को वेरीफाई कर सकते हैं, या फिर आप अपने बैंक अकाउंट डिटेल डाल के भी अपने बैंक अकाउंट को वेरीफाई कर सकते हैं। तो यूपीआई आईडी से अगर आप वेरीफाई नहीं करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा चूज बैंक अकाउंट। इस ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना बैंक अकाउंट डिटेल डाल के वेरीफाई कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे यूपीआई आईडी से वेरीफाई करेंगे बैंक अकाउंट को। तो हम यूपीआई आईडी डाल दिए हैं। Then आप वेरीफाई एंड सबमिट ऑप्शन आपको दिख रहा है, आप वेरीफाई एंड सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम वेरीफाई एंड सबमिट ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। अब जैसे दोस्तों आप अपने बैंक अकाउंट डिटेल को वेरीफाई कर लेते हैं, आपका flipkart pay later एक्टिवेट हो जाएगा और जो भी आपको flipkart pay later पे लिमिट मिलेगा वो लिमिट आपके सामने शो हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों हम जिनका flipkart pay later एक्टिवेट किए उनको पचास हज़ार रुपये का लिमिट मिल चुका है। वे पचास हज़ार रुपये का कोई भी प्रोडक्ट flipkart pay later से ले सकते हैं। तो दोस्तों ये लिमिट हर किसी के लिए अलग अलग हो सकता है, ये आपके सिबिल स्कोर पर डिपेंड होता है। अगर आपका सिबिल स्कोर हाई होता है तो आपको ज़्यादा अमाउंट मिलेगा, इसमें आपको मैक्सिमम एक लाख रुपये तक का मिल जाता है। और आपका क्रेडिट स्कोर अगर लो होगा तो आपको कम अमाउंट देखने को मिल सकता है। तो देख सकते हैं flipkart pay later एक्टिवेट हो चुका है। अब चलिए हम आपको दिखाएंगे कि कैसे आपको flipkart pay later से ईएमआई पर प्रोडक्ट बाय करना है।
अब दोस्तों flipkart pay later को एक्टिवेट करने के बाद flipkart से ईएमआई पर प्रोडक्ट बाय करने के लिए flipkart ऐप को फिर से ओपन करेंगे। अब आपको सर्च बार पे उस प्रोडक्ट को सर्च करना है जो प्रोडक्ट आप लेना चाहते हैं। अगर आप मोबाइल फ़ोन लेना चाहते हैं तो उस मोबाइल फ़ोन का आप यहाँ पे नाम सर्च करेंगे। चलिए हम स्मार्टफोन सिर्फ टाइप कर देते हैं फॉर एग्जाम्पल आपको दिखाने के लिए। तो हम यहाँ पे स्मार्टफोन टाइप कर दिए हैं और हम यहाँ पे कोई भी एक स्मार्टफोन चूज़ कर लेते हैं आपको दिखाने के लिए। तो यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं हम इस स्मार्टफोन को चूज़ कर लेते हैं मोटोरोला जी थर्टी टू, जिसका प्राइस है ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे। तो चलिए हम इसको सिलेक्ट करते हैं। आप मोबाइल फ़ोन को सिलेक्ट करने के बाद आपको बाय now option दिख रहा है, बाय now option पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपका डिलीवरी एड्रेस शो हो जाएगा, जो डिलीवरी एड्रेस आपका ऐड रहेगा। अगर डिलीवरी एड्रेस ऐड नहीं होगा तो आपको डिलीवरी एड्रेस ऐड करना है, आप अपना एड्रेस ऐड करेंगे, देन आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करते हैं ये डायरेक्ट आपको पेमेंट पेज पे लेके आएगा। तो पेमेंट पेज में आपको पेमेंट करने के लिए बहुत सारे पेमेंट मेथड मिलेगा। तो पेमेंट पेज में आपको flipkart pay later का ऑप्शन दिखेगा, आप flipkart pay later को सिलेक्ट करेंगे। तो जैसे आप flipkart pay later को सिलेक्ट करते हैं अब आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा सिलेक्ट ईएमआई प्लान, तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही दोस्तों आप सेलेक्ट ईएमआई प्लान ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं आपके सामने ईएमआई प्लान आ जाएगा। आपको flipkart pay later से तीन महीनों से लेकर बारह महीनों तक के लिए ईएमआई पर प्रोडक्ट मिल जाता है। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से ईएमआई प्लान को सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि तीन महीनों के लिए अगर आप ईएमआई पर प्रोडक्ट को लेते हैं तो आपको कितना मंथली ईएमआई देना है, कितना आपको इंटरेस्ट देना है, टोटल आपको कितना पे करना होगा इंटरेस्ट लेकर, सब कुछ यहाँ पे शो हो जाएगा। उसी तरह छः महीनों के लिए, नौ महीनों के लिए और बारह महीनों के लिए आपको ई प्लान दिखाया गया है। आप अपने हिसाब से अपना ई प्लान को सिलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम तीन महीनों के लिए सिलेक्ट कर लेते हैं। Then इसके बाद हम कंफर्म ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों ईएमआई प्लान सेलेक्ट करने के बाद आपको कंफर्म ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंफर्म ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे आपका पेमेंट बिल्कुल जीरो हो जाएगा। आपको यहाँ पे कोई भी पेमेंट नहीं करना है और जीरो पेमेंट पे आपका ऑर्डर डिलीवर हो जाएगा। तो ये है दोस्तों flipkart pay later. इसमें आप इस तरीके से flipkart से ईएमआई पर मोबाइल ले सकते हैं, जैसा मैंने आपको प्रोसेस दिखा दिया है। अब दोस्तों आपको flipkart pay later का डिटेल चेक करने के लिए कि आपको कितना flipkart pay later से लिमिट मिला है, उसमें सब कितना खर्च किए हैं, नेक्स्ट ईएमआई आपको कब पे करना है, ये सारा डिटेल देखने के लिए आपको अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा। आप अकाउंट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा flipkart pay later का, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका कंप्लीट डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये हो गया दोस्तों फर्स्ट ऑप्शन, जिसमें कि आप बिना क्रेडिट कार्ड के flipkart से ईएमआई पर कोई भी प्रोडक्ट बाय कर सकते हैं। अब चलिए हम जानते हैं सेकंड ऑप्शन के बारे में। तो सेकंड ऑप्शन है दोस्तों flipkart debit card emi. तो दोस्तों डेबिट कार्ड पे भी आपको flipkart से ईएमआई पर मोबाइल मिलेगा, लेकिन debit card emi का प्रोसेस थोड़ा लंबा है। तो चलिए flipkart debit card emi कैसे लिया जाता है इसके प्रोसेस के बारे में भी हम आपको बता देते हैं। तो दोस्तों flipkart debit card EMI लेने के लिए सबसे पहले आपको अपना एलिजिबिलिटी को चेक करना होता है कि आप इसके लिए एलिजिबल है या नहीं, आपके डेबिट कार्ड पर आपको ईएमआई पर प्रोडक्ट मिलेगा या नहीं। तो एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले flipkart ऐप में आपको अपने एटीएम कार्ड को यानी डेबिट कार्ड को सेव करना है। तो दोस्तों अभी आप flipkart में डायरेक्टली अपने एटीएम डेबिट कार्ड को ऐड नहीं कर पाएंगे। ऐड करने के लिए आपको flipkart से पहले कोई भी प्रोडक्ट बाय करना है और उसका पेमेंट आपको अपने डेबिट कार्ड से करना है। तो आप कोई भी छोटा मोटा कम प्राइस का कोई भी प्रोडक्ट बाय करेंगे flipkart से, उसका पेमेंट आप अपने डेबिट कार्ड से करेंगे तो आपका डेबिट कार्ड सेव हो जाएगा।
जैसे आपका डेबिट कार्ड सेव हो जाएगा और अगर आप ईएमआई के लिए एलिजिबल होते हैं तो आपको ईएमआई ऑप्शन में ही देखने को मिल जाएगा। क्रेडिट कार्ड के नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा debit card emi का। तो मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपके पास एक्सिस बैंक का अकाउंट है और उसमें आपको डेबिट कार्ड मिला हुआ है और आप पहले ही अपने डेबिट कार्ड को flipkart ऐप में सेव करके रखें, तो जब आप मोबाइल के लिए ईएमआई करेंगे तो आपको ईएमआई ऑप्शन में ही ऑप्शन मिलेगा Axis bank debit card EMI का। अगर आप debit card emi के लिए एलिजिबल होंगे तभी आपको ये ऑप्शन मिलेगा। और जैसे आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आप अपने डेबिट कार्ड को वेरीफाई करेंगे, ऑर्डर को कंफर्म करेंगे तो आपका डेबिट कार्ड से ऑर्डर हो जाएगा। तो आप इस तरीके से दोस्तों आप flipkart से बिना क्रेडिट कार्ड के ईएमआई पर प्रोडक्ट ले सकते हैं। जैसा मैंने आपको इस वीडियो में दो प्रोसेस दिखा दी है। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है तो आप flipkart pay later emi और debit card emi flipkart से ईएमआई पर मोबाइल ले सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी सवाल है, वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और वीडियो को आगे शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।